नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम सभी sutshekhar ras के फ़ायदे के बारे में जानेंगे। अब आपने शायद ये नाम पहली बार सुना होगा, पर इसको कैसे बनाना है, उपयोग की विधि क्या है और क्या क्या फ़ायदे हैं, ये पूर्णतः हम आपको बताने वाले हैं। आप घर पर आसानी से इसे बनाइएगा और इसके लाभों को जान करके आप दंग रह जाएंगे। तो इसीलिए वीडियो को थोड़ा भी स्किप मत कीजिएगा, क्योंकि ये वीडियो आपके लिए बेहद ही खास वीडियो है। sutshekhar ras एक विश्वसनीय आयुर्वेदिक दवा है। sutshekhar ras का प्रयोग अलग अलग बीमारियों के उपचार में किया जाता है। कुछ रोगों के उपचार में इसे प्रमुख औषधि के रूप में तो कुछ रोगों में सहायक औषधि के रूप में प्रयोग किया जाता है। बाजार में sutshekhar ras गोली के रूप में या फिर चूर्ण के रूप में भी आपको आसानी से मिल जाएगी। बहुत सी आयुर्वेदिक फार्मेसी इस औषधि का निर्माण करती हैं, बहुत सी कंपनियां जो हैं वो बनाती हैं इसको। बहुत सी कंपनियों का अच्छा भी होता है, लेकिन हम आपको घर पर बनाना पहले बता देते हैं। sutshekhar ras के लिए आपको क्या क्या चाहिए होगा ये भी समझ लीजिए। sutshekhar ras को बहुत सी अलग अलग औषधियों को निश्चित अनुपात में मिला करके, ध्यान रखिएगा किसी भी अनुपात में नहीं मिलाना है आपको, मैं जो मात्रा बताऊंगा उसी के अनुसार मिला करके बनाएंगे तो अच्छा रहेगा। तैयार कर लीजिएगा। पारा धातु का प्रयोग इस औषधि में विशेष रूप से किया जाता है। वैसे तो पारा धातु, जिसे पारद भी कहते हैं, एक विषाक्त धातु की श्रेणी में आती है, पर इसे अच्छे से शोधन करने से आपको लाभ मिल जाता है। तो आइए जानते हैं sutshekhar ras में कौन कौन सी औषधियों का प्रयोग किया जाता है। sutshekhar ras जो है इसमें नागकेशर, धतूरा, अदरक, काली मिर्च, दालचीनी, इलायची, पीपल, पारा, बिल्वपत्र, शंख भस्म, ताम्र भस्म, सुहागा, वत्सनाभ और गंधक, ये सभी मिलाकर के बनाया जाता है। हम आपको मार्केट में भी बता देंगे इस वीडियो में ही अंत में कि कौन सी कंपनी का लेंगे तो आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा, आपको कंपनी भी सजेस्ट कर देंगे, लेकिन फ़िलहाल पहले जान लीजिए इसको बनाने के बारे में। sutshekhar ras बाज़ार में दो तरह से उपलब्ध है, sutshekhar ras प्लेन और sutshekhar ras swarnyukt. sutshekhar ras swarnyukt में स्वर्ण भस्म का प्रयोग किया जाता है, तो थोड़ी महंगी हो जाती है, इससे यह अधिक प्रभावी औषधि बन जाती है। पेट के रोगों के साथ साथ हृदय रोग और मस्तिष्क के रोगों में sutshekhar ras स्वर्णयुक्त प्रयोग करने से आपको ज़्यादा लाभ होता है। तो sutshekhar ras के फायदे क्या हैं? विशेष रूप से इस औषधि का प्रयोग पित्त रोग और वात रोग को दूर करने में किया जाता है। पेट में एसिड की अधिकता को दूर करने में sutshekhar ras का काफ़ी अच्छा प्रभाव देखा गया है। शरीर में पित्त वृद्धि के कारण रक्त दूषित होने पर sutshekhar ras प्रयोग किया जाता है, बहुत अच्छा होता है। पेट में जलन, पेट में अधिक एसिडिटी रहना, अल्सर जैसे रोगों में sutshekhar ras के प्रयोग से फायदा होता है। राजयक्षमा और श्वास रोग में इसके प्रयोग से लाभ मिलता है। सूखी खांसी में इस औषधि को सहायक औषधि के रूप में प्रयोग कर सकते हैं आप। sutshekhar ras उपयोग करने की विधि क्या है ये जानना बहुत इंपॉर्टेंट है, आइए जान लेते हैं।
sutshekhar ras की 1 से 2 गोली रोग के अनुसार सुबह और शाम दोनों समय शहद के साथ लीजिएगा, गाय के घी के साथ लीजिएगा, अनार के रस के साथ ले सकते हैं या फिर पानी के साथ भी आप इसको ले सकते हैं। लेकिन अगर आप दूध के साथ लेते हैं तो आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा, या फिर आप शहद के साथ लेते हैं तो। sutshekhar ras पूर्ण रूप से एक आयुर्वेदिक औषधि है। इसका प्रयोग आप किसी अच्छे वैद्य की देखरेख में ही कीजिएगा। स्वयं इस औषधि का प्रयोग करना आपके लिए नुकसानदायक हो सकता है, क्योंकि आपको इसकी समझ नहीं होगी तो आप इसको प्रयोग में लाएंगे तो आपको हो सकता है कि लाभ न हो। तो इसीलिए ज़रूरी है कि आप आयुर्वेद की देखरेख में ही लें। इसको आप चाहें तो ले सकते हैं जा कर के दुकान से भी आसानी से, वैद्यनाथ की बहुत अच्छी आती है, वैद्यनाथ की शॉप से आप ले सकते हैं, ये क्वालिटी इसका अच्छा होता है। लेकिन आप इसको प्रयोग जब करें तो थोड़ा सा वैद्य से सलाह ज़रूर ले लीजिएगा, क्योंकि आपकी बॉडी की प्रकृति क्या है इसको समझते हुए जब लेंगे तो आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद रहेगा। उम्मीद है आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। ऐसी ही जानकारीपूर्ण वीडियो इस चैनल के माध्यम से हम लेकर के आते रहते हैं, तो ऐसी जानकारीपूर्ण वीडियोज के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि नई वीडियो जब भी हम लाएं नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। साथ ही साथ वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, सभी को वीडियो मिल सके। ये वीडियो आप सभी देख रहे हैं jeevan raksha चैनल के माध्यम से। फिलहाल इस वीडियो से विदा लेते हैं, जुड़ेंगे नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक आप सभी खुश रहें, स्वस्थ रहें। कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं कि आप अगला टॉपिक कौन सा चाहते हैं।